नमस्कार मित्रो मैं राजिव कुश्वा फिर से आगया हूँ एक नई वीडियो के साथ आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ थेमा शांग हमें और जीने की चाहत ना होती इस सांग का शेकेंड इंटेल्यूड और अंत्रा के बोल के बारे में शिखाने जा बताने जा रहा हूँ ध्यान पुर्वत देखियेगा और शीखेगा और दोस्ते चैनल पर नई हैं तो बली चैनल को सस्क्राइब कीजेगा चैनल को सस्क्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल मत बूलियेगा ताकि आप लोग देख सकें मेरे नए कर सकते हैं सीख सकते हैं और अपना पूरा शांग कंपलीट कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार करते हैं शांग का स्केल है सी माइनर जिसका काड ये रहा दुशे लिए सेकेंड इंटरल्यूट का पहला पाट देखते हैं जो की पियानों से है कैसे प्ले करना है आपको देखिएगा इसके बाद रनिंग आई है ये साहर मेजर काट पे देखिएगा कैसे बन फिंगर से देखिए इसका सेकेंड पाट इस बाद रनिंग आई है आपका जी साहर मेजर काट से देखिएगा बन फिंगर से देखिएगा ये थोड़ा फास्ट प्ले हुआ है इसके आगे क्या गरना है आपको देखिएगा इस पाट को एक बार फिर से देखिएगा अबर एक बार बन फिंगर से देखिएगा चलिए बन फिंगर से देखिएगा इतना प्ले करना है इतना आगे आओगा आगे रनिंग गई है मिडिल आक्टिब के जी शार नोट से और हायर आक्टिब के डी शार नोट तक देखिएगा फैसे चलिए सिलो में देखिएगा इतना दनिंग कवर करने के बाद इस्टिंग का पार्ट आजाता है कैसे प्ले करना है इतना प्ले करने के बाद सितार का पार्ट है देखिएगा कैसे प्ले करना है इतना प्ले करना है और सिलो में देखिएगा सितार का पार्ट तो मित्रों इतना था सेगेंड इंटरल्यूट अब अंत्रे के बोल को देखते हैं इस लाइन के बाद एक इकारडियन का मेजिक पार्ट है देखिएगा कैसे प्ले करना है इसके बाद फिर वही लाइन देखिट होती है तो इतना अगया होगा इसके आगे क्लाइन देखिएगा इतना प्ले करने के बाद फिर वही स्थाई वाली लाइन आ जाती है हमें और जीने की चाहत ना होती अगर पुन्ना होते तो मित्रों इतना था शेकेन इंटरियोट और अंतरे की बोल आसा करता हूँ आप लोगों को बाखोवी समझ में आ गया होगा तो आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ धन्यवाद